हाय गाइस, आप सभी का स्वागत है आज के इस video में। दोस्तों, आपने देखा होगा कि कई बार आप इंटरनेट का यूज़ नहीं करते हैं, उसके बाद भी आपका इंटरनेट खर्च होता रहता है। तो आखिर ये क्यों होता है, तो आज की video में बताने वाला हूँ whatsapp की ऐसी दो सेटिंग के बारे में दोस्तों, जिसको जानकर आप इजीली समझ पाएंगे कि आखिर आपका डेटा क्यों खर्च हो जाता है। साथ ही साथ यदि आपका whatsapp अकाउंट हैक है तो आप कैसे जानेंगे, तो दोस्तों आज की video में बताने वाला हूं, तो video में एंड तक जरूर बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस video को। तो दोस्तों चलिए whatsapp को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप सबसे पहले थ्री डॉट ऊपर की तरफ है उस पर क्लिक कर देंगे और सेटिंग्स इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन मिलता है आपको सेकंड नंबर पर चैट्स का, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन दिख रहा होगा चैट बैकअप का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ एक आपको ऑप्शन दिख रहा होगा इंक्लूड वीडियोस। दोस्तों यदि इसे आपको ऑफ करके रखना है, यदि ये ऑन रहेगा तो आपके मोबाइल डाटा के साथ जो कि वीडियोस को इंक्लूड करके, क्योंकि वीडियोस बहुत हाई एमबी की होती है और उनका गूगल ड्राइव पर बैकअप होता रहता है, जिससे डाटा खर्च हो जाता है और आपको पता भी नहीं चल पाता है और आपका डाटा खर्च हो जाता है। तो दोस्तों इस सेटिंग को आपको बंद करके रखना है। चलिए अब आपको बताता हूँ कि आप कैसे जानेंगे कि आपका whatsapp अकाउंट हैक तो नहीं है, कोई अदर पर्सन आपके whatsapp अकाउंट, अकाउंट को एक्सेस तो नहीं कर रहा है। दोस्तों यहाँ, यहीं पर आपको ऊपर की तरफ गूगल अकाउंट यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप देखेंगे वे सभी जीमेल आईडी जो आपकी होंगी, यहाँ से आपको देख लेना है। यदि कोई अदर आईडी दिख रही है जो कि आपकी नहीं है और यहाँ पर शो हो रही है तो आप बैक आएंगे और यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ एक और ऑप्शन दिख रहा है backup to Google drive, इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपको नेवर पर सेट कर देना है। दोस्तों इससे क्या होगा, कोई भी व्यक्ति जो आपके अकाउंट को एक्सेस कर रहा है whatsapp अकाउंट को, वो आपके डाटा का बैकअप नहीं ले पाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको गूगल एड्स अकाउंट पर कंफर्म करना है कि आपकी जीमेल आईडी पर ही सेट रहे। दोस्तों इस प्रकार से आप बच सकते हैं। तो दोस्तों ये दोनों सेटिंग आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और subscribe कर लीजिएगा चैनल को। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में। Good bye.